हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके favourite YouTube channel exam cracker में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सोल्व करेंगे REASONING के डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। मुझे पूरी उम्मीद है ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव और बहुत हेल्पफुल होंगे। तो आप वीडियो को पूरी देखिए, एक भी क्वेश्चन को स्किप मत करिए क्योंकि हर क्वेश्चन अलग टाइप का है और ये आपको आपके एग्जामिनेशन को क्रैक करने में बहुत हेल्पफुल होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, count the number of cubes in this figure. किसी भी फिगर में क्यूब्स की काउंटिंग कैसे की जाती है, देखिए यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले एक लाइन को हम पकड़ेंगे और उसमें काउंटिंग लिख देंगे, एक, फिर ये क्यूब आगे वाला जो है इससे ऊपर है दो, फिर तीन। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ से फिर एक, फिर दो, यहाँ पर एक। यहाँ पर पहली लाइन को देखेंगे, इनको ऐड कर देंगे वन प्लस टू प्लस थ्री, तो ये आ जाएगा सिक्स। मतलब इस लाइन में ये जो लाइन आई हमारी, इसमें छः क्यूब हैं। अब दूसरी लाइन देखेंगे, यहाँ पर यह है वन प्लस टू, तो वन प्लस टू करके हमें मिलेगा थ्री, और यहाँ पर सिर्फ एक ही क्यूब है इस लाइन में, तो ये आ गया एक। और जब हम इसको टोटल करेंगे छः जमा तीन जमा एक बराबर है, तो ये आएगा हमारे पास दस। और इस फिगर में टोटल क्यूब्स हैं दस। तो देखिए क्यूब्स की काउंटिंग कैसे की जाती है। हम सबसे पहले किसी लाइन को पकड़ लेते हैं और वहाँ पर सबसे नीचे वाला क्यूब एक, फिर यहाँ पर देखिए ये क्यूब जो है उसके नीचे फिर से एक और क्यूब है, मतलब ये हो गए टोटल दो क्यूब। अब ये क्यूब देखेंगे यहाँ पर इसके नीचे दो क्यूब और हैं, तो टोटल हो गए यहाँ पर तीन। अब इन तीनों का टोटल कर लेंगे तो ये आएगा one plus two plus three और ये हो जाएंगे हमारे पास छः। इसी तरह से ये लाइन देखते हैं, यहाँ पर इसमें एक, यहाँ पर दो, टोटल दो आ गए। इस लाइन में एक जमा दो तो वो हो गए तीन, और ये अकेला क्यूब है इस लाइन में तो ये आ गया एक। जब टोटल किया तो टेन आ गए, हमारा ऑप्शन पहला सही है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर कुछ नंबर दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर है एट, सिक्स, फाइव, टू और ट्वेल्व बीच में। यहाँ पर देखेंगे ट्वेल्व, फोर, थर्टीन, थ्री और ये क्वेश्चन मार्क है जो हमें फाइंड आउट करना है। यहाँ पर देखेंगे टेन, फाइव, एट, फोर और यहाँ पर सेवन है। अब जो क्वेश्चन मार्क हमने फाइंड आउट करना है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले हम इस फिगर और इस फिगर को, इन दोनों फिगर्स को स्टडी करेंगे और देखेंगे। देखिए क्वेश्चन मार्क बीच में लिखा गया है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क बीच में लिखा गया है, इसका मतलब यह है कि इस फिगर में पाँच, आठ, चार और दस को मिला के ये सात लिखा गया है। उसी तरह से आठ, छः, पाँच, दो को मिला के ये बारह लिखा गया है। तो हम भी बारह, चार, तेरह और तीन को मिला के ये क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हम पहली फिगर से देखते हैं, हमें आठ, छः, पाँच और दो से बारह कैसे मिला है। तो सबसे पहला हमारा काम होता है हम इन डिजिट की एडिशन कर देते हैं ऐसे। अगर वो ये आंसर मिल जाता है तो हम वैसा करेंगे, फिर तीसरे फिगर में जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आठ जमा छः चौदह जमा पाँच उन्नीस और दो इक्कीस, लेकिन हमारे पास बारह है। क्या इक्कीस को हम रिवर्स कर दें तो बारह मिलेगा, लेकिन वही रिजल्ट हमें फिगर नंबर तीन से भी मिलना चाहिए। तो यहाँ देखते हैं दस जमा पाँच जमा आठ जमा चार, तो यहाँ पर कितना आएगा देखिए दस जमा पाँच पंद्रह जमा आठ तेईस जमा चार सत्ताईस, यहाँ पर सात है। हम डिजिट को रिवर्स कर देंगे तब भी हमारे पास सात नहीं आएगा। इसका मतलब एडिशन से काम नहीं होगा, हमें कोई दूसरा तरीका देखना पड़ेगा। जब एडिशन से बात ना बने तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं सभी डिजिट को ऐसे। और मल्टीप्लाई करने के बाद देखिए हमें बारह नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये छोटे छोटे, ये नंबर बहुत छोटा है और ये इनकी MULTIPLICATION बहुत ज़्यादा आगे तक जाएगी। मतलब कितनी MULTIPLICATION हो जाएगी, आठ गुणा छः फोर्टी एट, फोर्टी एट गुणा दस फोर हंड्रेड एटी। लेकिन हमें तो ट्वेल्व चाहिए, तो MULTIPLICATION से भी बात नहीं बनेगी। लेकिन अगर हम थोड़ा और ध्यान से देखेंगे तो ये आएगा फोर हंड्रेड एटी। हम लास्ट फिगर को भी देखते हैं, दस गुणा पाँच गुणा आठ गुणा चार, दस पाँच आठ और चार को हम जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा देखिए यहाँ पर वन सिक्स जीरो जीरो। अब देखिए फोर हंड्रेड एटी से हमें ट्वेल्व मिल सकता है या सिक्सटीन हंड्रेड से सेवन मिल सकता है कि नहीं। अगर हम इनके डिजिट को ऐड कर दें तो देखिए हमें ट्वेल्व मिला, हमें ट्वेल्व ही चाहिए। इसी तरह से इसके डिजिट को one plus six plus zero plus zero को ऐड करें तब हमें सात मिलेगा, तो ये हमें सात ही चाहिए। तो हमारा फॉर्मूला हमने डिकोड कर लिया है। क्या है फॉर्मूला, हम सभी डिजिट को ऐड कर देंगे और जो आंसर आएगा उसके डिजिट्स को फिर से ऐड कर देंगे और वो जो आंसर आएगा हमने सिर्फ एक बार ही ऐड करना है। यहाँ पर हमने ट्वेल्व को वन प्लस टू करके थ्री नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक बार ही एडिशन है, तो ट्वेल्व आया। इसी तरह से दस, पाँच, आठ और चार को ऐड करके हमें मिला सिक्सटीन हंड्रेड। हमें हमारा फॉर्मूला मिल गया है। क्या है, जो सबसे बाहर के डिजिट हैं ये देखिए चारों डिजिट, इनको हमने मल्टीप्लाई किया तो हमें मिला 480 और 480 के जो अलग अलग डिजिट हैं 480 उनको फिर से ऐड कर दिया, हमें मिला 12। लास्ट फिगर में भी 10, 5, 8 और 4 को हमने यहाँ पर ऐसे मल्टीप्लाई किया, हमें मिला 1600 और 1600 में डिजिट है हमारे पास 1600 और इनको जब ऐड किया तब हमें मिला 7 और हमने यहाँ पर 7 ही देखा है। तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे सेकंड फिगर में और क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर क्या है, 12 into four into thirteen into three। देखिए 12 into four into thirteen into three, जब इन तीनों डिजिट्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से पहले 48 मिलेगा, फिर 39 मिलेगा। अब 39 और 48 को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, देखिए 1872 और इसके सभी डिजिट्स को ऐड करेंगे और ये आएगा एक जमा आठ नौ जमा सात सोलह और दो अठारह और हमारा ऑप्शन डी अठारह ही आंसर दे रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर एक Box Problems दी हुई है जिसमें चार रोज हैं और पहला, पहली रो में नंबर है सात दस आठ, दूसरी में है नौ बारह छः, तीसरी में है छप्पन एक सौ बीस अड़तालीस और चौथी रो में है क्वेश्चन मार्क 144 36 और हमें क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है और क्वेश्चन मार्क की वैल्यू होगी या तो 169 या 72 या 63 या 64। तो देखिए जब भी क्वेश्चन मार्क साइड में किसी कॉर्नर में हो तो हम या तो रो वाइज चलेंगे ऐसे या नीचे को कॉलम वाइज चलना है जहां पर क्वेश्चन मार्क है। सबसे पहला ऐसे ही करना है। और देखिए रो वाइज या कॉलम वाइज, हमें अगर चार का चार रो या चार कॉलम दिए हैं तो हम जहां पर ज़्यादा रोज हैं तो वो चलेंगे या ज़्यादा कॉलम है वहां चलेंगे। तो यहाँ पर चार रोज हैं तो हम रो बाई चलेंगे। इसका मतलब है सात नौ और छप्पन से क्वेश्चन मार्क बना होगा, जैसे दस बारह एक सौ बीस से एक सौ चवालीस बना है, उसी तरह से आठ छः और फोर्टी एट से थर्टी सिक्स बना है। तो हम देखते हैं सबसे पहले इन तीन नंबर से 144 कैसे बना होगा या फिर इन तीन नंबर से 36 कैसे बना है। तो मैं सबसे पहले जो मेरा तीसरा कॉलम है उसको लिख लेता हूँ, आठ छः और 48 से हमें 36 कैसे मिला है। मैं क्या करूँ कि मेरे को यहाँ पर 36 मिले। तो देखिए मैं ऐसा करता हूँ, आठ से 48 को डिवाइड कर देता हूँ तो हमें मिलेगा यहाँ पर 6। फिर इस नंबर के साथ इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ पर 36 मिलेगा। कैसे? इस नंबर के साथ इस नंबर को भाग दिया मतलब 48 को 8 से भाग दिया मुझे मिला 6। फिर इस 6 के साथ मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ पर ये नंबर मिल रहा है। इसी तरह से यहाँ पर देखता हूँ मैं दूसरे कॉलम में, यहाँ पर है 10, फिर 12 और फिर 120। इससे मिलना चाहिए हमें 144। वो कैसे मिलेगा? तो मैं इस 10 के साथ यहाँ पर 120 को भाग दे देता हूँ तो मिल को मिलेगा 12। और इस 12 के साथ मैं यहाँ पर इस 12 के साथ मैं यहाँ पर इस 12 को गुणा कर देता हूँ, तब मेरे को 1 मिलेगा। इसी तरह से देखिए कैसे इस नंबर के साथ इस नंबर के साथ मैं इस नंबर को भाग देता हूँ तो मुझे मिलेगा 12। और इस 12 के साथ मैं यहाँ पर इस 12 को मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे मिलेगा ये वाला नंबर 144। यही मेथड हमने पहले कॉलम में यूज करना है। तो पहले कॉलम में जब यूज करेंगे तब क्या आएगा, इस नंबर के साथ इसको भाग देंगे, 56 को भाग देंगे 7 के साथ, हमें मिलेगा 8। फिर जो आंसर भाग देने के बाद मिलेगा उसके साथ यहाँ पर जो दूसरी रो में नंबर है उसको गुणा कर देंगे, मतलब 8 गुणा 9, और हमें मिलेगा यहाँ पर 72 क्वेश्चन मार्क की जगह। तो 72 हमारा ऑप्शन नंबर बी दे रहा है और यही इसका आंसर होगा।
और फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन करने से पहले आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूं कि आप, आपका कोई साथी या आपका कोई रिश्तेदार किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है तो ये चैनल आपके लिए ही है, क्योंकि इसमें मैं जीके एग्जाम रिलेटेड reasoning की सिंपल एक्सप्लेनेशन के साथ साथ मैथ्स के शॉर्ट ट्रिक वाली वीडियो भी अपलोड करता रहता हूं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए तथा अपने फ्रेंड्स को रिकमेंड कीजिए, जिससे उनको एग्जामिनेशन क्रैक करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब अगला क्वेश्चन करते हैं।
हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर एक सर्कल में नंबर दिए गए हैं और क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है। तो नंबर कौन-कौन से हैं, 8, 27, 64, 125, 216। अगर हम इन नंबर्स को ध्यान से देखेंगे तो ये सभी क्यूब हैं, मतलब 8 को लिखा जा सकता है 2 क्यूब, 27 को लिखा जा सकता है 3 क्यूब, 64 को लिखा जा सकता है 4 क्यूब, 125 को लिखा जाएगा 5 क्यूब, 216 को लिखा जाएगा 6 क्यूब। अब हमें एक बात क्लियर हो गई कि 2 का क्यूब, फिर 3 का क्यूब, फिर 4 का क्यूब, फिर 5 का क्यूब, फिर 6 का क्यूब, तो आगे आना चाहिए या तो 7 का क्यूब आना चाहिए या फिर हम क्वेश्चन मार्क से अगर शुरू करें, देखिए ये 2 से है तो हम 1 से भी तो शुरू कर सकते हैं। अब ये चीज़ डिपेंड करेगी हमारे ऑप्शन के ऊपर। अगर ऑप्शन में क्या दिया है तो ऑप्शन में देखिए बहुत बड़े-बड़े नंबर दिए हैं, मतलब 1 का क्यूब तो नहीं आएगा, तो 7 का क्यूब आ सकता है। तो 7 का क्यूब कितना होता है, 343।
तो हम यहाँ पर लिखेंगे 343। लेकिन यहाँ पर एक और नंबर भी दिया है 27, वो 27 कैसे आया होगा? हम क्या करते हैं, जिन नंबर्स का हमने क्यूब किया है उन सबको ऐड कर देते हैं। दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः जमा सात, तो ये आएगा दो और तीन पाँच, चार नौ, पाँच चौदह, छः बीस और एक सात सत्ताईस। देखिए सत्ताईस आंसर आ गया। और इस बात से एक और बात क्लियर हो रही है कि यहाँ पर जो हमने लिखा है सेवन या थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, उसकी जगह वन नहीं आना था, क्योंकि अगर यहाँ पर सेवन की जगह वन आता तो इसका टोटल सत्ताईस नहीं छब इक्कीस आना था, और हमारे पास ट्वेंटी सेवन है। तो हमने ये बात ध्यान में रखते हुए इसका आंसर थ्री फोर्टी थ्री लिखा है। ऑप्शन डी थ्री फोर्टी थ्री दे रहा है। हमारे वीडियो का आज का लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर एक सर्कल दिया है और सर्कल के बाद छोटे-छोटे सर्कल दिए गए हैं और हमें निकालना है क्वेश्चन मार्क की वैल्यू। देखिए ये जो सर्कल दिए हैं छोटे-छोटे, ये मीनिंगलेस है, ये सिर्फ हमने एक नंबर्स कंसीडर करना है इनको कि ये नंबर दिए गए हैं। अब सर्कल के अंदर जो ये नंबर दिए गए हैं इनके साथ ये जो बाहर नंबर लिखे गए हैं इनका कोई रिलेशन होगा तब ये नंबर दिए गए हैं, और वो रिलेशन हमने फाइंड आउट करना है। उसके बाद उसी रिलेशन से हमने क्वेश्चन मार्क की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, रिलेशन देखेंगे। जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर वो ये नंबर या ये नंबर सबसे लास्ट में इनको करेंगे, बाकी जो आमने सामने है उनको देखेंगे। तो ये जो सात और सात लिखे गए हैं इनको हम टोटल करते हैं, तो सात जमा सात आएगा चौदह, ना तो यहाँ पर चौदह है ना यहाँ पर चौदह है। यहाँ पर पाँच जमा सात देखते हैं वो आएगा बारह, तो ना बारह यहाँ पर है ना बारह यहाँ पर है, मतलब एडिशन नहीं हुई है। एडिशन नहीं है तो MULTIPLICATION देखेंगे, तो इन दो नंबर की MULTIPLICATION seven into seven forty nine आएगा। कहीं फोर्टी नाइन है, ये देखिए इसके बिल्कुल सामने फोर्टी नाइन है। अब इन दो नंबर को देखेंगे फाइव सेवन, इनकी MULTIPLICATION करते हैं वो आएगी थर्टी फाइव, और ये MULTIPLICATION बिल्कुल इसके अपोजिट है थर्टी फाइव। अब दूसरी तरफ से देखते हैं, अब ये दो नंबर देख लिए हमने, ये दो नंबर देखते हैं और ये दो नंबर देखते हैं। तो सात और नौ, सात और नौ को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा सिक्सटी थ्री, और यहाँ पर one and seven, one and seven को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा सेवन। देखिए वन और सेवन से हमें ये सेवन मिला और इस नाइन और सेवन से हमें ये सिक्सटी थ्री मिला। MULTIPLICATION से ही काम हो रहा है। इसी तरह से आगे चलते हैं, ये नंबर देखेंगे नाइन एट,
और फोर वन, तो नाइन एट सेवेंटी टू और फोर वन, फोर वन मिलेगा फोर। तो इस फोर और वन को मल्टीप्लाई किया तो हमें ये फोर मिला। सभी नंबर्स हमें मिल चुके हैं। इसी तरह से नाइन और एट को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें seventy two, nine and eight से हमें सेवेंटी टू क्वेश्चन मार्क की जगह मिलना है। और उसी तरह से सेवन एंड फोर से भी हमें ट्वेंटी एट मिला है। सभी नंबर्स जो भी बाहर छोटे-छोटे सर्कल में लिखे गए हैं वो उसके अंदर अपोजिट साइड के दो नंबर को मल्टीप्लाई करने से मिल रहे हैं। तो यहाँ पर भी ये नंबर जो हमें लिखे गए हैं, जो नंबर हमें दिए गए हैं नाइन एंड एट को मल्टीप्लाई करने के बाद ये सेवेंटी टू आएगा। तो ऑप्शन डी हमारा सही जवाब हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने REASONING में डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन को सोल्व किया। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को पहली बार विजिट किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you very much.